तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा है कि आप लोग ठीक ही हो गए। तो आप सभी का स्वागत है इस एनिमेशन की एक नई वीडियो के अंदर। तो आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ एपिसोड नंबर फोर और एपिसोड नंबर फाइव को। तो वीडियो में आगे जाने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नीचे comment भी कर दीजिएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है, क्योंकि आपका एक comment मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है और भी ऐसी नई नई वीडियो बनाने के लिए। तो ये मेरी आपसे जो है हाथ जोड़ के विनती है कि प्लीज़ आप लोग मेरे लिए 40 comment कर दीजिएगा। अगर आप लोग मेरे लिए 40 comment कर देते हो तो मैं आपके लिए अगली वीडियो जल्दी बना के लाऊंगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आपकी जो है वीडियो को। वीडियो के स्टार्टिंग में हम जो है सैरा को देखते हैं जो यहाँ पे आती है रे के पास और ये बोलती कि मुझे स्केट बोर्ड चलाना सीखना है। तो यहाँ पे रे बोलता है ठीक है, मेरे पास मेरा पुराना स्केट बोर्ड पड़ा है, मैं तुम्हें सिखाता हूँ। जिसके बाद ये दोनों यहाँ पे बाहर आ जाते हैं, लेकिन यहाँ पे सैरा जैसे ट्राई करती है वो जो है यहाँ पे नीचे गिर जाती है। लेकिन यहाँ पे जो रे होता है वो जो होता है सैरा को पकड़ लेता है। तभी एकदम से एक लड़की आ जाती है जो यहाँ पे रे की जूनियर होती है और ये जो होती है रे को हेलो बोलती है। तभी ये जूनियर होती है वो जो होती है रे से पूछती है कि आखिरकार ये लड़की कौन है। तो यहाँ पे सैरा बोलती कि मेरा नाम सैरा है। तो यहाँ पे जो जूनियर होती है ये बोलती कि तुमसे मिलके खुशी हुई सैरा। जिसके बाद जूनियर बोलती कि मैं यहाँ पे जो रे है उनकी कंपनी में काम करती हूँ और मैं इनकी जूनियर हूँ। जिसके बाद यहाँ पे जूनियर बोलती कि जब आपने ऑफिस को छोड़ा था तब आप बहुत ज़्यादा कूल लगते थे। तो यहाँ पे रे बोलते कि प्लीज़ तुम उन बातों को यहाँ पे मत छेड़ो। जिसके बाद जूनियर बोलती है ठीक है। फिर यहाँ पे रे बोलता है कि वैसे तुम यहाँ पे क्यों आई हो। तो यहाँ पे जूनियर बोलती कि मैं एक लड़की की कंप्लेंट लेके आई हूँ। यहाँ पे उसकी मॉम ने कंप्लेंट की है कि वो हमेशा स्कूल से बुली होके आती है। उस लड़की की मॉम ने यहाँ पे जो है उस लड़की से पूछने की कोशिश की, लेकिन यहाँ पे जो लड़की है वो कुछ भी नहीं बताती। जिसके बाद यहाँ पे उसकी मॉम को शक हुआ कि ये जरूर स्कूल में जो है बुली होती है, इसलिए उसने यहाँ पे एक डिटेक्टिव को जो है हायर किया है।
तो प्लीज़
आप जाके उसकी मॉम से मिल लीजिएगा। तो यहाँ पे रे बोलता है ठीक है, जिसका जूनियर एक स्माइल देती है। तो यहाँ पे रे शर्माने लग जाता है। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पे जो सैरा होती है ये पूछती क्या तुम यहाँ पे अपनी जूनियर को लाइक करते हो, क्योंकि मैं देखा था कि वो तुमको देख के स्माइल कर रही थी और तुम भी उसको देख के शर्मा रहे थे।
क्योंकि
तो यहाँ पे रे बोलता है कि वो उसकी टेक्निक है, असल में उसको यहाँ पे काम मिलता है कि उसे यहाँ पे जो बंदे होते हैं उनका जो है ब्रेकअप करवाना होता है और यहाँ पे वो उन बंदों का जो ब्रेकअप है वो करवा देती है। इसलिए मुझे वो ज़्यादा पसंद नहीं, क्योंकि मुझे ऐसी लड़कियाँ बिल्कुल पसंद नहीं जो दूसरे बंदों का जो ब्रेकअप है वो करवाती हैं या फिर उनका घर तोड़ती हैं। वैसे भी ये सब देखने के बाद मेरा जो है प्यार से भरोसा उठ चुका है। इसके बाद हम देखते हैं कि ये लोग पहुंच जाते हैं उस लेडी के पास।
लोग
लेडी बोलती है कि आपका शुक्रिया। तो यहाँ पे रे बोलता है कि आपको क्यों लगता है कि आपकी बेटी बुली होके आती है। तो यहाँ पे लेडी बोलती है क्योंकि उसके कपड़े गंदे होते हैं और इस बार उसकी किताबें भी वो भी जो है गंदी थी। और साथ ही मैंने उससे बहुत बार यहाँ पे जो है पूछने की कोशिश की, लेकिन उसने हमेशा जो है यहाँ पे बात को जो है टाल दिया।
और
मैंने जो है टीचर से बात करी, लेकिन टीचर को भी कुछ नहीं पता इसके बारे में। जिसके बाद सभी लोग यहाँ पे यूना से मिलने के लिए चले जाते हैं। यहाँ पे जो यूना होती है वो जो होती है डोर को ओपन कर लेती है और ये बोलती है कि आखिरकार तुम लोग कौन हो। तो यहाँ पे रे बोलता है कि मैं एक जासूस हूँ। यहाँ पे यूना सेरा को देखती है और ये बोलती है कि लड़की कौन है। तो यहाँ पे सेरा बोलती है कि मेरा नाम सेरा है और मैं जो हूँ तुम्हारी ही एज की हूँ। इसके बाद रे बोलता है कि हमने सुना कि तुम्हें यहाँ पे जो है स्कूल के अंदर बुली किया जाता है। तो यहाँ पे यूना बोलती कि नहीं, मुझे जो है बुली नहीं किया जाता। तभी यहाँ पे जो सेरा होती है वो जो होती है यहाँ पे बहुत सारी किताबों को देखती है और ये बोलती क्या तुम भी यहाँ पे जो रोमांस मांगा है वो पढ़ती हो। तो यहाँ पे यूना बोलती कि हाँ मैं पढ़ती हूँ, क्या तुम्हें पसंद है? तो यहाँ पे ये बोलती कि हाँ। अब सेरा यहाँ पे सारी जो कहानी होती है रोमांस मांगा की वो जो सुनानी शुरू कर देती है। इसके बाद यहाँ पे सेरा बोलती कि वैसे मैं तुम्हारा दर्द समझ सकती हूँ क्योंकि मेरे जो बड़े भाई बहन है वो भी जो मुझे काफ़ी ज़्यादा बुली करते हैं। तो यहाँ पे यूना बोलती कि जो भाई बहन बुली करते हैं वो अलग होता है, लेकिन जो स्कूल की बुली करते हैं वो जो होता है बहुत अलग होता है। तो यहाँ पे सेरा बोलती क्या तुम्हारे खाने में उन्होंने जो है जहर मिला दिया था या फिर तुम्हें मारने के लिए यहाँ पे जो है कोई हत्यारा भेजा था। तभी यहाँ पे जो रे होता है वो आ जाता है और ये बोलता है कि यूना तुम इसकी बातों पर ध्यान मत दो, असल में ये बहुत ज़्यादा यहाँ पे जो है मांगा पड़ती है जिसकी वजह से ये ऐसे बात करने लगी है। वैसे तुम यहाँ पे बुली होने के बारे में कुछ बात कर रही थी, तुम मुझे बताओगी क्या? जिसके बाद यहाँ पे यूना कहते हैं ठीक है लेकिन मेरी मोम को मत बताना। जिसके बाद ये बोलते कि हाँ मुझे जो है स्कूल में बुली किया जाता है, वो लोग मुझे काफ़ी परेशान करते हैं। इस बार तो उन्होंने जो मेरी बुक है उसके ऊपर जो पानी है वो भी गिरा दिया था। तो यहाँ पे रे बोलते कि तुमने अपनी मोम को क्यों नहीं बताया? तो यहाँ पे यूना बोलती क्योंकि मेरी जो मोम है वो जो है यहाँ पे उसी लड़की की जो मोम है उसके जो है कंपनी में काम करती है। इसके बाद यहाँ पे यूना सारी बातों को बता रही होती है। यहाँ पे ये बोलती कि जब मेरे डैड यहाँ पे जो है मर गए थे तो यहाँ पे जो मेरी मॉम है वो जो है यहाँ पे बहुत दुखी हुई थी और उन्होंने जो है यहाँ पे जॉब ढूंढना जो है शुरू कर दिया था। तभी यहाँ पे एक लेडी ने जो है उनको जॉब दिलाया और उस लेडी की जो बेटी है वो मेरे स्कूल में पढ़ती है और मुझे काफ़ी यार टीज करती है और वो बोलती कि अगर मैंने यहाँ पे टीचर को कहा तो वो जो है यहाँ पे जो मेरी मोम की नौकरी है उसको जो है खा जाएगी, इसलिए मैंने यहाँ पे अपनी मोम को कुछ ही नहीं बताया। तभी यहाँ पे जो इसकी मोम होती है वो आ जाती है और ये बोलती कि आखिरकार तुमको किसने कहा कि मेरे बारे में चिंता करने के लिए अब हम उन लड़कियों को यहाँ पे छोड़ेंगे नहीं। अभी दोनों यहाँ पे जो है जोश में आ जाती हैं। तभी जो रे होता है ये बोलता है कि शांत हो जाओ, हमें जो है यहाँ पे सभी चीज़ों को ठीक करने के लिए हमें जो है कानून का सहारा लेना चाहिए। जिसके बाद यहाँ पे रे जो होता है एक पेन को निकालता है और नेक्स्ट डे हम देखते हैं कि यहाँ पे यूना उसी पेन को लेके आई हो, आई होती है और हम पता चलता है कि इस पेन के अंदर कैमरा है और यहाँ पे जो चीज़ें होंगी यहाँ पे यूना के साथ वो जो है यहाँ पे रे के फोन में रिकॉर्ड हो जाएगी और इनको जो है सबूत मिल जाता है। इस तरह से रे बोलते कि हमें सबूत मिल चुका है, अब बस हमें एक लॉयर की जरूरत है। इसके बाद ये कहता है कि मैं एक लॉयर को जानता हूँ। यहाँ पे यूना की मम रे का जो है शुक्रिया अदा करती है। तभी यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि सेरा घर पे आके यहाँ पे जो रोमांस मांगा होती है उसको जो है पढ़ रही होती है। तभी यहाँ पे सेरा कहती है कि मुझे भी स्कूल जाना है। यहाँ पे रे बोलता है कि तुमको एकदम से क्या हुआ, क्या तुम्हारे वर्ल्ड में स्कूल नहीं हुआ करते थे? तो यहाँ पे सेरा बोलते कि हाँ स्कूल तो हुआ करते थे, लेकिन वहाँ पे सिर्फ कॉमनर के बच्चे जाया करते थे, जो नॉर्मल बच्चे थे।
वो जो है यहाँ पे अपने टीचर को अपने घर पे बुलाते थे और टीचर उन्हें पढ़ाई कराते थे।
थे।
जिसके बाद सीन चेंज होता है। यहाँ पे जो सैरा होती है वो एक पोस्टर को लेके आई होती है और यहाँ पे पूछती क्या है, तो यहाँ पे रे बोलते कि ये हैलोवीन है, हमें जो है यहाँ पे अपना जो रूप है उसे बदलना है और यहाँ पे चॉकलेट लेनी है। जिसके बाद हम देखते हैं कि ये लोग कॉस्ट्यूम लेने के लिए आ जाते हैं।
हैं।
यहाँ पे सैरा होती है वो जो होती है एक जादूगरनी बनी होती है और साथ में ये कहते हैं कि रे तुम भी जो है अपने जो रूप है उसको जो है बदल लो। और हम देखते हैं यहाँ पे जो लीना होती है उसको भी यहाँ पे ये पर्चा मिल जाता है और यहाँ पे ये जो है उस पर्चे को चेक करती है।
कि हैं।
उसको पता लगता है कि अगर वो कॉस्ट्यूम पहनेगी तो उसको जो है यहाँ पे कुछ खाने को मिलेगा। नेक्स्ट सीन हम सैरा को देखते हैं जो यहाँ पे मिठाई ले चुकी होती है और यहीं पे जो रे होता है उसने भी जो है ड्रेस चेंज कर लिया होता है, वो जो एक जासूस बना होता है असल में। तभी हम यहाँ पे लीना को देखते हैं जो यहाँ पे ड्रेस को चेंज करके आती है और वो जो है कैंडी मांगने आती है, लेकिन यहाँ पे दरवाजा बंद हो जाता है। लीना यहाँ पे सोचती है कि मुझे कैंडी क्यों नहीं मिली, क्योंकि पोस्टर के अंदर तो यही लिखा था कि यहाँ पे कॉस्ट्यूम पहनो और यहाँ पे जो है मिठाई ले जाओ, लेकिन इसने यहाँ पे जो एज लिमिट है उसको जो है नहीं पड़ा होता, यहाँ पे ये बच्चों के लिए होता है। यहीं पे हम सैरा को देखते हैं जो यहाँ पे यूना से जो है बात कर रही होती है। यहाँ पे यूना बोलती है क्या तुमको साइकिल चलानी नहीं आती है? तो यहाँ पे सैरा बोलती कि हाँ मुझे साइकिल चलानी नहीं आती है। तभी यूना बोलती कि मैं सोच रही थी कि तुम्हें मैं अपने घर पे बुलाऊं और यहाँ पे हम दोनों मिलकर साइकिल चलाएं, लेकिन अगर यहाँ पे तुम्हें नहीं आती है तो फिर तो काफी मुश्किल हो सकती है। नेक्स्ट सीन में सैरा रे के पास जाती है और ये बोलती कि मुझे साइकिल चलानी सीखनी है। जिसके बाद ये लोग साइकिल लेने के लिए चले जाते हैं और साइकिल लेके यहाँ पे जो है प्रैक्टिस कर रहे होते हैं।
यहाँ
यहाँ पे जो सैरा होती है वो काफी डरी होती है और यहाँ पे जो रे होता है वो जो होता है सैरा को धक्का मारता है, लेकिन यहाँ पे जो सैरा होती है वो जो होती है नीचे गिर जाती है।
गिर
लेकिन फाइनली दो दिन के बाद यहाँ पे सैरा साइकिल चलाना सीख जाती है और हम देखते हैं कि यहाँ पे यहाँ पे जो लीना होती है वो हॉट टब बाथ में यहाँ पे जो है बात ले रही होती है और उसको काफी अच्छा लग रहा होता है और ये याद कर रही होती है कि अपने पिछले वर्ल्ड में ये किस तरह से बात लिया करती थी।
कि यही
यहीं पे हम सैरा और लीना को देखते हैं। यहाँ पे ये लोग एक झरने के पहुंच जाते हैं, लेकिन तभी सैरा जो है अपने मैजिक का इस्तेमाल करती है और यहाँ पे झरने के पानी को गर्म कर देती है।
तभी
तभी लिविया यहाँ पे सोच रही होती है कि खाश मैं भी यहाँ पे सैरा की तरह जो मैजिक है वो जो इस्तेमाल कर पाती, लेकिन एकदम से कहते कि नहीं मुझे ये सब नहीं सोचना चाहिए, मुझे यहाँ पे जो विंटर है उसकी जो तैयारी है वो करनी पड़ेगी।
लेकिन
लेकिन सबसे ज़रूरी बात यह है कि मेरे पास कोई घर नहीं है, अगर बिना घर के मुझे विंटर यहाँ पे जो है बितानी पड़ी तो बहुत मुश्किल हो सकती है। तभी एकदम से जो युका होती है वो जो होती है यहाँ पे आ जाती है और यहाँ पे इसके पास जो है बैठ जाती है और युका यहाँ पे लिविया से पूछती है क्या तुम्हारे पास अभी घर नहीं है? तो यहाँ पे लिविया बोलती कि हाँ मेरे पास अभी तक घर नहीं है। जिसके बाद लिविया युका से पूछती कि तुम बताओ तुम्हारा क्या चल रहा है? तो यहाँ पे युका बोलती कि उस इंसिडेंट के बाद यहाँ पे जो हमारा बार है वो जो है बंद हो गया था और हमारा जो मैनेजर है वो भाग गया था, लेकिन यहाँ पे पुलिस ने जो है उसको पकड़ लिया था।
तभी
तभी लिविया पूछती क्या तुम्हारे पास कोई फैमिली नहीं है? तो यहाँ पे युका बोलती कि असल में मैं घर से भाग चुकी हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पे एक बैंड में काम करना था और मेरे पास एक खुद का बैंड भी है।
है।
लिविया बोलती कि बैंड क्या होता है? तो यहाँ पे युका बोलते कि बैंड का मतलब कि यहाँ पे बहुत सारे लोग मिलके जो है गाना गाते हैं। तो यहाँ पे लिविया बोलती कि तुम एक सिंगर हो। तो यहाँ पे युका बोलते कि नहीं ऐसी बात नहीं है, लेकिन आने वाले कुछ टाइम में मैं यहाँ पे एक सिंगर बन जाऊंगी और मैं अपने आप को एक प्रो सिंगर बनाने की कोशिश करूंगी। तभी यहाँ पे लिविया कहती है तो काफ़ी अच्छी बात है कि तुम्हारे पास तुम्हारा जो है गोल है उसे पूरा करने में अपना जो है बेस्ट देना।
तुम
तो सैरा बोलती है ठीक है। जिसके बाद हम देखते हैं कि ये लोग यहाँ पे जो है स्पार में आ जाते हैं। तभी यहाँ पे युका कहती है खास मैं यहाँ पे जो चैनल है उसे जो है चेंज कर पाती। यहाँ पे लिविया बोलती कि हाँ मैं भी। और जिसके बाद ये ठंडे पानी के टब में आ जाते हैं और यहाँ पे जो लिविया है वो भी ठंडे पानी के टब में आ जाती है और अपने हाथों को देखती है और कहती कि जो मेरे हाथ है वो जो है काफ़ी स्मूथ जो है बन रहे हैं और यहाँ पे मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। जिसके बाद ये दोनों अपनी मसाज करवाने के लिए आ जाते हैं और इन दोनों को काफ़ी अच्छा लग रहा होता है। फिर नेक्स्ट सीन में यहाँ पे जो युका होती है वो घर पे आ जाती है। तभी यहाँ पे एक लड़की बोलती कि मुझे तुमसे जो है एक इम्पोर्टेंट बात करनी है। तो यहाँ पे युका बोलती कि मुझे पता है कि तुम यहाँ पे जो अपार्टमेंट है उसकी बात करना चाहती हो, लेकिन तुम्हें यहाँ पे थोड़ा रुकना पड़ेगा क्योंकि अपार्टमेंट ढूँढने में काफ़ी टाइम लगता है।
पड़ेगा।
तो यहाँ पे लड़की बोलती कि मैं उसकी बात नहीं कर रही, असल में हम लोग यहाँ पे जो बैंड है उसे जो है छोड़ रहे हैं। तो यहाँ पे युका बोलती कि आखिरकार तुम लोग जो है बैंड को क्यों छोड़ रहे हो। तो यहाँ पे लड़कियाँ बोलती कि आखिरकार हम रुके क्यों, क्योंकि हमारा जो सॉन्ग है वो भी जो है चलता नहीं और ना ही हमें कोई व्यू मिलते हैं और ना ही यहाँ पे हमें कोई पसंद करता है और ना ही कोई बंदा हमारे साथ जुड़ा हुआ है।
यू
युका बोलते कि तुम लोग टेंशन मत लो, एक दिन हम काफ़ी अच्छे सिंगर बनेंगे। तो यहाँ पे ये लोग बोलते कि तुम्हें लगता है, लेकिन हमें नहीं लगता कि हम लोग यहाँ पे जो है सिंगर बन भी पाएंगे। और जिसके बाद ये लोग यहाँ पे जो है युका को छोड़ के जो है चले जाते हैं। यहाँ पे युका रोना ही शुरू कर देती है। नेक्स्ट सीन में हम सैरा को देखते हैं जो यहाँ पे खाना खा रही होती है और उसको खाना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। यहीं पे जो रे होता है वो भी जो होता है खाना खाने के लिए आया होता है। तभी एक लड़की सैरा से बोलती कि सैरा क्या तुम्हें कुछ और चाहिए। तो यहाँ पे सैरा बोलती क्या मैं ले सकती हूँ। तो यहाँ पे लड़की बोलती कि हाँ तुम ले सकती हो, लेकिन तुम्हें यहाँ पे उसके बदले में एक जो सॉन्ग है वो जो है गाना पड़ेगा। तो यहाँ पे सैरा जो है तैयार हो जाती है सॉन्ग गाने के लिए और सैरा यहाँ पे काफ़ी फनी स्टाइल में जो सॉन्ग होता है उसको गा रही होती है। यहाँ पे सही बंदे सैरा को देख के काफ़ी ज़्यादा हंस रहे होते हैं और उनको जो है काफ़ी मज़ा आ रहा होता है। जिसके बाद सॉन्ग खत्म हो जाता है। सभी लोग सैरा के लिए जो है ताली मारते हैं। तब यहाँ पे जो युका होती है बोलती कि तुमने काफ़ी अच्छा सॉन्ग गाया, ऐसा लगा कि तुम यहाँ पे जो सॉन्ग है उसे जो है एंजॉय कर रही हो, तुम्हें गाता हुआ देख के मुझे भी जो है गाने का मन कर रहा है। जिसके बाद युका गाने के लिए आ जाती है और जो युका होती है वो भी जो होती है गाना शुरू कर देती है। सभी लोग युका के गाने को काफ़ी ज़्यादा इंजॉय कर रहे होते हैं और जैसे युका गाना खत्म करती है यहाँ पे सभी लोग युका के लिए जो है ताली मारते हैं। युका जैसे सभी लोगों को thank you बोलती है। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि युका जो होती है यहाँ पे खड़ी होती है और ये अपने पास्ट के बारे में सोच रही होती है। जब स्कूल लाइफ में ये जो है गाना गाया करती थी, सभी लोग इसके गाने को एंजॉय किया करते थे। यहीं पे युका कहती है कि मुझे गाने से प्यार है और कुछ भी हो जाए मैं एक सिंगर बन के रहूंगी। जिसके बाद हम लिविया को देखते हैं जो यहाँ पे खाना खा रही होती है। तभी एकदम से यहाँ पे जो है वही बंदा आता है जिसने लिविया को काम दिलाया था। तो यहाँ पे लिविया बोलती है तुम तो वही बंदे हो जिसने मुझे वो गंदा सा काम दिलाया था। तो यहाँ पे ये बंदा बोलता है कि तुमने ही तो यहाँ पे उस काम के लिए हाँ भरा था। तो यहाँ पे लिविया कुछ भी नहीं बोलती। जिसके बाद ये बंदा बोलता है कि वैसे तुम्हारा जो लक है वो बहुत ही बेकार है, तुम पहले दिन गई और यहाँ पे जो है रेड पड़ गई, लेकिन यहाँ पे मेरी कोई गलती नहीं है और मुझे तुम्हारे लिए काफ़ी बुरा लग रहा है, इसलिए मैं तुम्हारे लिए एक नई जॉब यहाँ पे जो है ढूंढ के लाया हूँ।
तो
यहाँ पे लिविया बोलती कि मैं उस तरह की जो बेकार जॉब है वो दोबारा नहीं करूँगी। तो यहाँ पे ये बोलता है कि उस तरह की जॉब नहीं है, यहाँ पे ये काफ़ी अच्छी जॉब है, इससे तुम यहाँ पूरी दुनिया का जो भला है वो करोगी, सभी लोग तुमसे जो है काफ़ी खुश हो जाएंगे। लिविया बोलती कि मुझे करना क्या होगा। तो यहाँ पे ये बंदा बोलता है कि तुम्हें जो ग्लेवंस की दुकान है वहाँ पे जाके लाइन में खड़ा होना होगा। और तुम्हें लिविया बोलती कि वो कैसी दुकान है। तो यहाँ पे बंदा बोलता है कि वो मेकअप की दुकान है और जो लेडीज के सामान है वो जो है उसमें मिलते हैं।
तो
लिविया बोलती कि आखिरकार तुम जाके वहाँ पे जो है खड़े क्यों नहीं होते। तो यहाँ पे ये बोलता है क्योंकि मैं एक लड़का हूँ और मैं वहाँ पे खड़ा नहीं हो सकता, इसलिए मैं तुम्हारी हेल्प मांग रहा हूँ।
फिर
जो लिविया होती है वो मान जाती है। जिसके बाद हम देखते हैं कि लिविया यहाँ पे जो होती है लाइन में खड़ी होती है और ये जो होती है यहाँ पे सामान जो है खरीद लेती है और उस बंदे को दे देती है और इसको जो पैसे होते हैं वो मिल जाते हैं। फिर नेक्स्ट डे यहाँ पे लिविया दोबारा से लाइन में खड़ी होती है और ये जो होती है शॉप में आ जाती है। शॉप के अंदर बहुत सारे जो रोबोट होते हैं उसके मॉडल पड़े होते हैं। लिविया जो होती है यहाँ पे एक जो मॉडल होता है उसको जो है ले लेती है और यहाँ पे मॉडल को लेके ये पहुंच जाती है उस बंदे के पास और यहाँ पे उसको जो है सामान दे देती है। जिसके बाद ये बाहर आ जाती है और यहाँ पे टहल रही होती है। तभी इसको यहाँ पे सैरा होती है वो दिखाई पड़ती है। सैरा लिविया को देख के काफ़ी खुश हो जाती है। तभी एकदम से जो सैरा होती है वो ब्रेक मारती है और ये बोलती है कि वैसे कैसी हो लिविया।
तुम
तो यहाँ पे लिविया बोलती है कि मैं ठीक हूँ। सैरा बोलती है कि वैसे तुम्हें घर का जुगाड़ हुआ कि नहीं हुआ। तो यहाँ पे लिविया बोलती कि नहीं, मैं अभी तक जो हूँ बिना घर के ही हूँ। रे बोलते कि तुम अपने आप को ज़्यादा पुश मत करो, अगर तुम्हारे पास कोई जगह नहीं है तो तुम मेरे घर चल सकती हो और मेरा जो ऑफिस है उसका सोफा है वहाँ पे जो है सो सकती हो, क्योंकि यहाँ पे जो ठंडी है वो जो है बढ़ चुकी है।
तुम
तभी लिविया कहती कि मैं अपने आप को यहाँ पे जो है हार्ड पुश नहीं कर रही, मैं तो अभी अपना काम खत्म करके आई हूँ। तो यहाँ पे रे बोलता है कौन सा काम। तो यहाँ पे लिविया बोलती कि मुझे एक जो सामान है वो जो खरीदना है और यहाँ पे एक बंदे को देना है। तो यहाँ पे रे बोलता है कि आखिरकार वो सामान कहाँ पे है। तो यहाँ पे लिविया कहती कि वो मॉडल तो मैंने अपने क्लाइंट को दे दिया।
तो
रे यहाँ पे लिविया से पूछता है क्या तुम्हें पता है कि यहाँ पे जो तुम्हारा क्लाइंट है वो जो है तुम्हारे मॉडल के साथ क्या करेगा। तो यहाँ पे लिविया बोलती कि हाँ वो जो है यहाँ पे दूसरे बंदों को देगा जो यहाँ पे नहीं ले सकते उसको। सैरा बोलते कि ये जरूर जो संकुरा ग्रुप है उसका ही काम है। जिसके बाद यहाँ पे ये बोलता है रे कि तुम्हें जो है चीट किया जा रहा है, यहाँ पे जो तुम्हारा ग्रुप है वो जो है यहाँ पे सामान लेके दूसरे बंदों को नहीं बेचेगा। तब यहाँ पे सैरा कहती है कि आखिरकार मेरी जो एम्प्लॉय है वो जो है यहाँ पे इस ग्रुप के अंदर कैसे फंस गई, मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा। यहाँ पे लिविया कहती है कि आखिरकार ये सब क्या हो रहा है, क्या मुझे कोई बताएगा। तो यहाँ पे जो रे होता है ये बोलता है कि असल में जो तुम्हारा ग्रुप है वो जो है यहाँ पे जो पॉपुलर सामान होता है उसको जो है ले लेता है कम दाम पे, और यहाँ पे जब वो सामान कम हो जाता है तो वो जो है यहाँ पे उसको ज्यादा दाम में बेच देता है ब्लैक मार्केट के अंदर। अब ये सुनने के बाद यहाँ पे जो लिविया होती है वो बेचारी शौक में आ जाती है। तभी सैरा बोलते है कि तुम चिंता मत लो, हम उस बंदे को यहाँ पे जो है पकड़ लेंगे। अब दोस्तों यहीं पे जो वीडियो होती है वो खत्म हो जाती है। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलता हूँ अगले वीडियो के अंदर, जब तक के लिए बाय बाय।